उंगलियों से मतलब करोड़ करोड़ के निकाल दिए ज़मीन से। बड़ी ये फ़ोन देखो, फ़ोन कपड़े के अंदर गोला है और कान में बाँध रखा है भाई। चमचूड़ा है ना, चमचूड़ा का फाइनल रिज़ल्ट आने वाला है थोड़ी देर में। तो यहाँ पर देखो कितने सारे गिद्ध बैठे हैं। हाँ एक तरफ़ मैं आलू के बहुत ही खूबसूरत जल्दी जल्दी बनाती हूँ। तो दिक्कत तो हो रही है।
है ना? बाँझा बुझे भए बाँड्दा चाहिँ नि का।
मस्त। अभी के टाइम पर सिर्फ़ दाल चावल बने हैं और यहाँ पर दोस्तों आज सुबह सुबह की शुरुआत अपने गाँव से हो रही है, यानी कि अच्छी खासी धूप खिल चुकी है। और अपना घर भी थोड़ा सा आज सूना सूना सा लग रहा है। दरअसल जितने भी अपने दोस्त लोग आ रखे थे तो वो सबके सब जा चुके हैं, सिर्फ़ एस भाई को छोड़ के। और एस भाई और मैं जाएँगे दरअसल होली के एक दिन पहले। तो इस बारी हमारी जो होली मनेगी ना वो थैलीसन में मनने वाली है और बहुत ही तगड़े तरीके से होली मनाने वाले हैं इस बार। तो मौसम है बहुत प्यारा, अभी दरअसल ब्रेकफास्ट भी नहीं हो रखा है। तो अभी जब मैं आ जाऊँगा ना, दरअसल अभी मेरी तैयारी हो रखी है पांग की तरफ़ में जाने की। तो अभी दाल चावल बने हैं। मम्मी क्या क्या बनाया अभी? अभी के टाइम पर सिर्फ़ दाल चावल बने हैं और यहाँ पर फूल देखो, फूल कितने प्यारे खिले ना, बहुत ही प्यारे। और साथ में कितने दिनों बाद देखा मैंने यहाँ पे कलचुंडी कलचुंडी करके एक लंबपुछा होता है ना, लंबी पूंछ वाला। शिकारी पक्षी होता है दरअसल, क्या करता है, जो कीड़े उड़ते हैं ना, उनको बिल्कुल उड़ते ही हवा में पकड़ लेता है। तो बहुत टाइम बाद देखा मैंने इस बारी। और <clears throat> अभी मैं जा रहा हूँ सुबह सुबह पांग, दरअसल एक दादा को इमरजेंसी में जाना है पाबू की तरफ़ में, तो पांग छोड़ के आता हूँ। और साथ में थोड़ी देर में फिर आकर बनाएँगे आज चमचूड़े, यानी कि आज जो भुने हुए चूड़े होते हैं ना, चूड़ा, बिल्कुल गुड़ वाले मीठा चूड़ा होता है जो, उसे बनाने वाले। बाकी मौसम काफ़ी प्यारा, तो अभी बिना देरी के ऐसा करते हैं कि चलते हैं, जल्दी से छोड़ के आते हैं उनको। और चाबी शायद रख ली है, हाँ चाबी रख ली है। हाँ एक तरफ़ में आड़ू के बहुत ही खूबसूरत से फूल खिले हैं, वहीं दूसरी ओर दादी लगी है गोबर उठाने पे। तो बकरी का गोबर दरअसल नीचे जम चुका है ना, तो उसको देखो बिल्कुल उंगलियों से मतलब करोड़ करोड़ के निकाल दिए ज़मीन से।
कैसे निकाल रहे हैं
बढ़िया। घिन नहीं आनी तुम की?
ए गोबर है बाबू किस बात के गेंद?
गोबर है तो किस बात की घिन नहीं है।
और क्या?
और इसमें देखो आपको यहाँ पे बकरी के बाल, गोबर, छोटे छोटे पहिया के दाने सब दिख रहा है यहाँ पे।
दाने बाँस बाँस के पत्ते।
हाँ, बांज के पत्ते, कितना प्यारा है ना, खुशबूदार।
हाँ, वही तो।
मेरे जाने के बाद में यहाँ पर केसी और एस को देखो, दोनों लगे हैं खेलने पे। तो अभी ऐसा करते हैं कि चलते हैं बिना देरी के, क्योंकि अभी मैंने खाना भी नहीं खाया है, साथ में मुझे कुछ बनाना भी है, तो उसकी वजह से। और वीडियो भी एडिट नहीं करी है दरअसल अभी मैंने ना, रात को टाइम ही नहीं मिला। बाकी चाची को देखो, चाची सुबह सुबह तैयार हो चुकी है बन ठन के। रहंदी बनी ठणी तू, रहंदी बनी ठणी तू।
काक बढ़ना भी काक बढ़ना को
<laughs> गाना सुना है?
काक बढ़ना को है ना?
वो चाची पे ही बना दरअसल वो गाना
ये बाँझा बुझे फोटो बाँड्नु का?
है।
ये बांजा बुझे पर है ना?
ये तो है।
बांजा बुझे पर बांधा नहीं का।
मस्त। हम्म, बढ़िया। ये दादी ने भी नाक साफ़ कर दिया। <laughs> खाना पीना बहुत जल्दी खाया लास्ट मन। देख रहे सबने खाना खा दिया और अभी मेरा खाना खाने की तैयारी नहीं हुई। और दादी की भी तैयारी हो चुकी है पता नहीं आज कहाँ जाने की तो भगवान जाने।
जंगल।
जंगल है मोल का धुलने का ताल छोड़ दे।
ना मैं धुआँ सब
तो जरा मथी मोद दादा बोले आओ बना जल्दी।
कदा कहीं
राकेश देखो। पांग छोड़ेगी बल जल्दी।
अच्छा।
ठीक जा। जल्दी आओ बन दौड़ के। ओ दादा। <clears throat> ओ दादा। <clears throat> चल गई ना। तो नीचे पहुँच गए बोला रोड पे। तो चलते हैं और ये अपनी बिप्पू देखो, बिप्पू है बिप्पू। बिप्पू है, बिप्पू क्या प्यारी आँखें हैं ना इसकी। बिल्कुल अपने दोस्त बिप्पू की तरह है। तो मैंने अपने दोस्त का नाम रखा है, क्योंकि उसे चिढ़ाने में मज़ा जो आता है। बिप्पू। <laughs> अभी चलते हैं और थोड़ा सा धूप सेकेंगे, उस साइड में थोड़ा अच्छा लगेगा, इस साइड में ठंड लग रही है। तो यहाँ पर दादा भी पहुँच चुके हैं भाई, दादा की ड्यूटी लगी है बोला इलेक्शन में। तो अभी जल्दी से हम भी अपनी बाइक को खोलते हैं और छोड़ के आते हैं पांग में। तो यहाँ देखो कितने सारे गरुड़ हैं, पेड़ों में बैठे हुए ना, इसका मतलब बाघ नीचे ही है अभी, क्योंकि कोई भी गाय के नज़दीक गरुड़ नहीं बैठ रहा है। उन्होंने पक्का बाघ देख रखा है ना, इस वजह से नहीं बैठ रहा नीचे। दरअसल हम थोड़ा सा पांग की तरफ़ में आए ना तो ये देखो सारे गरुड़ ना यहाँ पर पेड़ों पे बैठे हैं, सारे के सारे, लेकिन कोई भी मतलब नीचे नहीं बैठ रहा है। वो देखा यार, वो पोल जो पार दिखा ना, पोल पोल च ना जो, हाँ।
ऊपर हाँ अच्छा।
तो दादा को पांग छोड़ने के बाद में पहुँच गए भाई अपने प्यारे से गार्डन में, जहाँ पर कि खिले हैं फूल गुलशन गुलशन। और यहाँ पर देखो मधुमक्खियाँ लगे हैं हमारे यहाँ से पॉलिनेशन इकट्ठा करने पे, दूसरों के लिए शहद बना रही हैं। तो बड़े मज़ेदार, कितना प्यारा दिखाई दे रहा है ना। एहे, टाइम नहीं मिल रहा मतलब रिकॉर्ड करने का, अदरवाइज़ बहुत प्यारे आते हैं। ये वाला ज़्यादा समझदार मक्खी है, ये समझ गई। तो वहाँ पर गया था, वहाँ पर रुका, लेकिन बाघ दिखा नहीं। दरअसल पूरा का पूरा ना गरुड़ बैठे हैं वहाँ पे, बहुत सारे ढेर सारे गरुड़ बैठे हैं। और अभी के टाइम पर तो ये है, थोड़ा सा आप खाना खाते हैं और उसके बाद में हम चमचूड़ा बनाने वाले हैं, तो चमचूड़ा बनाने में मज़ा आएगा फिर। अभी के टाइम पर ना सबसे पहले चमचूड़ा बनाने की तैयारी करते हैं, और जल्दी से मम्मी को भी हो रही है देरी, तो जल्दी से बनाते हैं, जल्दी से खाते हैं और आप लोगों को भी बताते हैं आखिरकार हम कैसे बनाने वाले हैं गाइस। तो जो भी है मज़ेदार होने वाला है, मज़ा आएगा। और साथ में ना वो क्या रखा है दरअसल कि अभी मुझे उधर भी जाना है जहाँ मंदिर बन रहा है ना, उस एरिया में भी जाना है। थोड़ा सा देखने के लिए कि पापा ने बोला था मुझे कि बोला कुछ काम धाम करने वहाँ पे तो उसके लिए भी निकलेंगे। और साथ में आज कुछ स्पेशल होगा वहाँ पे। स्पेशल मतलब कुछ तगड़ा करेंगे, ठीक है? तो एक बार मैं छिल्लू छिल्लू जला लेता हूँ और आग जला लेता हूँ, सबसे पहले तैयारी कर लेते हैं। दरअसल जुकाम भी लग रही है साथ साथ में तो दिक्कत तो हो रही है काफ़ी सारी। तो ये छिल्लू और छिल्लू को लगाते हैं यहाँ। तो ये अपनी आग भी जलना शुरू होगी ना, छिल्लू से ऐसा होती है ना, तुरंत आग जलना शुरू हो जाती है। तो ये काफ़ी मज़ेदार चीज़ है। बढ़िया ना, कितना खूबसूरत और कितना प्यारी तरीके से जल रहा है। अभी तक तो ये था ना कि मैं सोच रहा था शायद मुझे बनाना पड़ेगा, लेकिन मम्मी ने बोला कि मैं ही जल्दी जल्दी बनाती हूँ, क्योंकि दरअसल ना मुझे बनाना नहीं आता है।
अरे तो खुशी।
मैं भी पहली बार देखूँगा बनते हुए, खाया तो मैंने बहुत बार है, लेकिन बनते हुए नहीं देखा है। तो एक बार आज मम्मी को देख लूँगा ना तो उसके बाद में समझ में आ जाएगा कि एक्चुअल में बनाना कैसे है। तो अभी के टाइम पर चाकू लेके सबसे पहले यहाँ पर गुड़ छिलना कर दिया है शुरू। तो गुड़ छिलेंगे, ये सब चीज़ें करेंगे तो गुड़ मतलब वैसे ही बारीक सा करने, बारीक बारीक टुकड़े करने, ज़्यादा कुछ नहीं है। वो सब चीज़ आपको FECEBOOK पे भी अलग से देखने को मिल जाएगी। बस इस तरीके से टुकड़े करने बस। तो जैसे जैसे आगे बढ़ेगा ना प्रोसेस तो मैं आपको थोड़ा थोड़ा करके दिखाता रहूँगा, ठीक है? अभी के टाइम पर हमारी यहाँ पर चावल भुनने की तैयारी हो रही है। तो चावल दरअसल सीधा ऑयल में डाले हैं, जैसे ऑयल गर्म हो गया था ना, उसके बाद में सीधा चावल डाल दिए उसमें। एक बार भुनकर रेडी हो जाएंगे, उसके बाद में यहाँ पर देखो तिल हैं, साथ में वहाँ पर उस बोतल में भांग के दाने भी हैं, जिसको कि हम इसमें मिक्स करेंगे, इसी के साथ में भुनेंगे फिर। और साथ में यहाँ पर गुड़ तो इंतज़ार कर ही रहे ना यहाँ पर जाने का, तो जो भी ये काफ़ी मज़ेदार होने वाला है।
डाल देना।
और अब जाके हम सीधा भांग के दाने इसमें ऐड करने वाले हैं। तो दोस्तों अभी के टाइम पर काफ़ी सारी चीज़ें बीच की स्किप कर दी थी, तो अब देखो अब हमारे बुखना जो चमचूड़ा है ना, चमचूड़ा का फाइनल रिजल्ट आने वाला है थोड़ी देर में, यानी कि पाँच एक मिनट इंतज़ार करने के बाद में पूरा फाइनल रिजल्ट आ जाएगा। तो काफ़ी बढ़िया तरीके से खुशबू भी आना शुरू हो गई है दरअसल।
अब भुने हुए चूड़े बोल। भुने हुए चूड़े।
क्या कह रहे हो?
भुने हुए चूड़े हैं ये चैत्र महीने के।
भुने हुए चूड़े, हाँ ये भी है, भुना हुआ चूड़ा कह सकते हैं इसे। तो ये हमारा चूड़ा थोड़ा सा अलग होता है जैसे,
पुराना लोग तकुन वाला बुन के रहे पाल खान खान छ हामीले।
अच्छा तो उन्हीं लोगों का भी तरसा तरसा के खाएंगे हम, चिंता मत करो।
कौन?
जो ताकुदरंदी
भगवान।
उन लोगों को तो अब दांत बिजड़ी वाला जो खान चाहे।
तो दोस्तों अभी के टाइम पर अपने चमचूड़ा बन के बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। यानी कि चूल्हे से उतार दिया है, जो सारी चीज़ें मिक्स करी थी उनको अच्छे से पका दिया है। और पकाने के बाद में आप देखो कलर क्या खिल के आ रहा है ना। और इसमें दरअसल थोड़ा बहुत हल्दी ऐड करी है, जिससे कि ये पीला यानी कि गोल्डन कलर दे। तो अभी देखो अभी कितना मस्त और मज़ेदार लग रहा है। बिल्कुल ज़बरदस्त मतलब मज़ा आ रहा है। मुँह में देख के, इसको देखने के बाद में मुँह में तो पानी आ रहा है गाइस। सो काफ़ी बढ़िया अभी ऐसा करते हैं, खाना शुरू करते हैं और उसके बाद में आपको टेस्ट करके बताएँगे। क्योंकि बना तो दिया है, लेकिन टेस्ट करके दिखाना बहुत ज़रूरी है, बताना बहुत ज़रूरी है कि एक्चुअल में टेस्ट कैसा है, क्योंकि फिर आप लोग भी तो ट्राई करोगे, है ना? तो उससे पहले एक बार टेस्ट करते हैं। और ये मम्मी लेके आ गई है थाली तो थाली में अब खाना शुरू करते हैं गाइस। सो ये अपने चूड़े आकर तैयार हो चुके हैं, अभी ऐसे करते हैं कि इनको खाना शुरू करते हैं। सो काफ़ी चीज़ें हैं इनमें ना, काफ़ी मज़ेदार। और अब टेस्ट करके बताते हैं आपको कैसे हो रहे हैं। थोड़ा सा हार्ड हो गया दरअसल खाने में, दरअसल भुन ज़्यादा दिया है ना इनको, पर कोई दिक्कत वाली चीज़ नहीं है ऐसी। So taste the enjoy enjoy the taste जो भी सही लगे उसे पकड़ लेना। हम्म। तो अभी के टाइम पर चमचूड़ा खाने के बाद में रोड में पहुँचे और यहाँ पर चाची उठा रही हैं कंकड़ पत्थर, दरअसल रोड ही बना रही हैं, इनका लेटरिंग बन रहा है ना, तो अब रोड पर लेटरिंग बन जाएगा। और एक चीज़ दिखाता हूँ तकनीक चाची की, तो ये फ़ोन देखो, फ़ोन कपड़े के अंदर गोला है और कान में बाँध रखा है भाई। चाची जरा ना देखा थी, ये देखो।
हाँ हाँ।
दोनों हाथ भाई बिजी है, इसे कहते हैं इंजीनियर वाली खोपड़ी। कहाँ थे तुम इंजीनियर साहब? भाई सही है सही है, बढ़िया मस्त, कितना सही लगा रखा है ना। और अभी के टाइम पर हम लोगों की तैयारी हो गई है थोड़ा सा, हम थोड़ी देर में मंदिर की साइड में जाएँगे। आ, मंदिर के साइड में मतलब कि ऊपर जहाँ पर पापा है ना वहाँ पर जाएँगे, पानी लेके एक एक बाल्टी। वहाँ पे पानी की दिक्कत हो रही है तो पानी हमें बोला है कि पानी लेके आओ, तो उससे पहले हमने सोचा कुछ अपलोड कर लेते हैं वीडियो, फिर उसके बाद में ऊपर में मंदिर में चलते हैं। तो एक तरफ में वहाँ पर चाची रोड़ी इकट्ठा करे, दूसरी तरफ में दादी यहाँ पर देखो बकरी चरा के आ रही ना, एक ही बकरी को चराने जा रखी थी, तो बकरी चरा के घर पे पहुँच चुके हैं।
दादी यहाँ पे।
पाँव का मैल निकाला जा रहा है और मेरे पाँव देखो कितने काले हो रखे हैं भाई,
देखते पाँव से भी
गोरे सी। हाँ दादी के पाँव ज़्यादा गोरे हैं भाई। पानी देखो, पानी अपने गांव में भरपूर है ना, कोई परवाह नहीं करता है। जूते भीग रहे हैं प्लास्टिक के वो भी। <laughs> है।
ये जुत्ता त डाँडा जुत्ता थियो।
तो अभी के टाइम पर ऐसा करता है कि हम, मैंने बताया था ना पापा वहाँ पर जा रखे मंदिर के सामने बुलाए, तो वहाँ पर हमें पानी लेके जाना है। तो यहाँ पर हमने मम्मी से ना बाल्टियाँ रखवा दी थी, तो दो बाल्टियाँ रखी हैं। अब ऐसा करते हैं कि उनको भरना शुरू करते हैं और उसके बाद में लेके जाते हैं। तो अपने गांव का पंदेरा, अपने गांव के पंदेरे में हमेशा ऐसा ही पानी रहता है, मोटा पानी अच्छा खासा।
इससे तो पानी भी नहीं पी पाएगा आदमी।
क्यों नहीं पी पाएगा? अंजवाल में पकड़ना पानी, अंजवाल समझता अंजवाल, हाँ, ऐसे ये देख, देख रहा है, तब कह रहा है पानी नहीं पी पाएगा।
पानी भर लेते हैं जल्दी से और उसके बाद में गाइस आगे बढ़ते हैं। तो ये यहाँ पर काफ़ी अच्छा है ना, पानी मोटा है, जल्दी भी भरता ज़्यादा टाइम लगाने की ज़रूरत नहीं है। और दिन हम गर्मियों में ना यहाँ पे नहाने के लिए आया करते थे और नहाने में जब पानी के नीचे मज़ा आता है ना, ये ठंडा पानी है दरअसल। नल में तो थोड़ा बहुत गर्म भी आता है, लेकिन ये ठंडा पानी है। ये किसी टाइम पे एकदम से मोटा आ रहा है, किसी टाइम पे फोर्स से ना पतला हो जा रहा है। ये देखो अखेलियाँ कर रहा पानी हमारे साथ। चले। तो पानी लेके चलते हैं, आगे बढ़ते हैं अब। अब सीधा कैमरा ऑन करेंगे जहाँ पर हमें पानी लेके जाना है वहाँ पर। सो दोस्तों पानी की बाल्टी लेकर पहुँच चुके हैं भाई चढ़ाई पे। और सही में यार पानी लाते लाते ना पसीने से बुरा हाल हो गया भाई, बहुत ही ज़्यादा। पर जो भी है अब यहाँ पे पहुँच के अच्छा लग रहा है। थोड़ा सा पसीना कुछ ज़्यादा हो गया लेकिन चलेगा, इतना चलता है। और ये वाला मंदिर है जिसको कि यहाँ पर पानी पहुँचाना था, तो मंदिर भी बस ऑलमोस्ट रेडी होने ही वाला है। मंदिर में ऊपर पानी पहुँचाने के बाद में अब यहाँ से निकलने की तैयारी हो चुकी है, यानी कि अब घर निकल रहे हैं इन खूबसूरत से जंगलों के बीच से। थोड़ी देर के लिए हम यहाँ पर बैठे थे, तो बैठे बैठे ना यहाँ पर पता ही नहीं चला कीड़ों ने इस तरीके से खून चूस दिया है कि अब देखो ये हल्का हल्का सूजन सी लग रही है ना। जब ये काट रहे थे उस टाइम पर महसूस भी नहीं हो रहा था कि कीड़े काट रहे हैं, लेकिन अब जब जैसे ही हमने चलना शुरू किया वैसे ही पेन होना शुरू हो गया पाँव में, दोनों पाँव काट रखे ऐसे ही। बाकी ये वाला जो जंगल आपको दिखाई दे रहा है इसे बोलते हैं पंदलू खोली या फिर पल्लू उडियार भी बोलते हैं। ऊपर की साइड में गुफाएं भी हैं जहाँ पर कि भालू स्टे करता है, भालू रहता है जिन जगहों पे। तो अभी यहाँ से चलते हैं घर की तरफ में। शाम के वैसे चार बज चुके हैं, चार बजे के टाइम पर अब हम अपना खाना खाएंगे। दरअसल थोड़ा सा अपलोड, वीडियो अपलोड करना इन सब चीज़ों में टाइम लग गया ना, और ये काम भी ज़रूरी है। तो खाना खुना कोई बात नहीं, थोड़ा आधा एक घंटा लेट हो जाएगा, कोई चक्कर नहीं है। तो अभी चलते हैं, पहले जल्दी से खाना खाते हैं और उसके बाद में आपको फिर गांव घुमाएंगे या फिर किसी और दिशा में लेके जाएंगे। तो घर में आने के बाद में खाना पीना अपना कंप्लीट, यानी कि आज शाम को चार बजे, दरअसल साढ़े चार बजे अपना खाना कंप्लीट हुआ, यानी कि दिन की रोटियां। और वहाँ से भाई पटाखे लेके आ रहे हैं। अपने गांव में दरअसल कुछ लंगूर आ रखे हैं, तो आज इन लंगूरों का सटलो मचाएंगे आज हम। तो आज घेर घेर के कूटेंगे आज इनको एक किनारे से, क्योंकि ना यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर देखो आड़ू के पेड़ हैं, पुलम हैं, ये सब चीज़ें ना, तो इनकी ऐसे करके मतलब पत्तियाँ रोक के खा जाते हैं दरअसल ये। तो बहुत ही ज़्यादा आते हैं इन पे। साथ में कीवी है, बहुत सी चीज़ें हैं ना। ये पॉली हाउस लगा था, इसको भी फाड़ दिया था उन्होंने। जंगलात में अगर पॉली हाउस फाड़ने का भी अगर बंदर अगर फाड़ते हैं, लंगूर फाड़ते हैं, तो उसका भी अगर कोई हो भुगतान करने का तो प्लीज़ कमेंट कर देना एक बारी, क्योंकि इसका चाहिए। तो अभी ऐसा करते हैं कि नीचे जाते हैं और नीचे यहाँ पर लंगूर है तो यहाँ से कूटना शुरू करते हैं अब इनको। बाकी ये भी खेत हैं जहाँ पर कि मैंने कीवी लगाए थे, लेकिन यहाँ पर सक्सेसफुल नहीं हो पाए, क्योंकि यहाँ पर ना बहुत ज़्यादा घास है और घास की वजह से इन पर ना अच्छी जो खुराक है वो नहीं लग पा रही है। तो चलते हैं, थोड़ा रास्ता ख़राब है, लेकिन इसमें कोई दिक्कत वाली चीज़ नहीं है दोस्तों। आराम से और हम प्यार से यहाँ से निकल जाएँगे। तो भाई वहाँ से पटाखे फोड़ा। अबे लंगूर यहाँ है ही नहीं। लंगूर इधर को निकल गए, यहाँ फोड़ने से क्या फ़ायदा? पटाखे वेस्ट मत कर बे। तो यहाँ से अपना घर कुछ ऐसे दिखता है। तो अभी चलते हैं और घोड़ियों की बजा के आते हैं भैया। ओए भैया, ओ मेरे भाई। ओ फिसल गया था मैं यहाँ से। तो पत्थर पकड़ रहे थे और अब गुणी का सर फोड़ूँगा भैंस की आँख में यहाँ से। इन्होंने ऐसे परेशान करके रखा हमें। जरा दो चार पत्थर उठा लेता हूँ क्योंकि नीचे वाले खेत में ना पत्थर नहीं है। और अब जिसको केस करना हो कर लेना भाई, कि तुम जानवरों को नुकसान पहुँचा रहे हो। अब तो इसका सर तो मैं फोड़ूँगा अब, देखना इन पत्थरों से। तो नीचे वाले खेत से दरअसल लंगूर दिखाई दे रहा है नीचे। तो अभी पहले चलते हैं। तो यहाँ से देखो, आपको ये दिख रहा है ये लंगूर। तो आज इसी की मौत आई है दोस्तों। तो आज गया बेटा तू, गया बेटा तू आज तो। लंगूर भगा के आ चुके हैं और लंगूर भगाते वक्त ना अपने दरअसल घुटने पे भी लग गई है यहाँ पे। और एक जगह में पत्थर फेंकते वक्त मेरे मुँह पे भी लग गई। वो बोलते ना, कर्म का फल। पर बेटा फोड़ के रहूँगा तेरा सर। <laughs> जस्ट जोक सपाट, ठीक है? मज़ाक कर रहे लंगूर दरअसल नीचे तक भगा दिए मैंने और अभी के टाइम पर अब हम यहाँ से निकल रहे हैं। थोड़ा सा घूमने के लिए तो मैं दरअसल रोड के रास्ते आ गया हूँ और जो एस आर भाई है ना एस आर भाई दरअसल गाँव के रास्ते आ गए शायद उसी का फ़ोन है मुझे मे बी जब हम स्कूल जाया करते थे ना, उस समय पर हम सीधा वहाँ से इधर को चढ़ाई चढ़ा करते थे और ये वाला रास्ता हुआ करता था इस पत्थर के कोने से हमारा ऊपर जाने का, गाँव में जाने का। मतलब दो मिनट लगते हैं ऊपर पहुँचने में, लेकिन यहाँ से अपना गाँव देखो, गाँव कितना प्यारा है, खूबसूरत सा ना। यहाँ से किसी को अगर कोई गाड़ी में चल रहा ना, कोई गौर भी नहीं करेगा कि ऊपर में गाँव बसा है। सीधा आगे जाएँगे, आगे जब साइन बोर्ड देखेंगे मतलब दुकान देखेंगे या गाड़ियाँ खड़ी देखेंगे, तभी किसी को लगेगा इस रोड से जाते वक्त। अदरवाइज़ दूर से देखेंगे तो खैर वो तो अलग चीज़ है, लेकिन अगर कोई यहाँ से निकल रहा है ना तो बहुत मुश्किल है पता लगना कि यहाँ पर मेरा गाँव बसा है। पर जो भी है आगे बढ़ते हैं और आगे दिखाते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर देखो कितने सारे गिद्ध बैठे हैं एक साथ में। कितने बड़े बड़े गिद्ध होते हैं यार हाँ अलग ही लेवल के।
शाम के टाइम पर भाई को दरअसल पान की तरफ़ में घुमाने के लिए लेके आया था और यहाँ पर घुमाने के लिए लेके आया था ना, यहाँ पर पता है मुझे क्या दिख रहे हैं? बाघ के सिंबल। दरअसल यहाँ पे दो गाय का मतलब खात्मा कर रखा है बाघ ने, दो गाय एक साथ में। तो शायद वहीं पर गिद्ध है ना पूरे के पूरे। और ये देखो यहाँ पर ये ताज़ा ताज़ा कर रखा है बाघ ने। तो इससे स्मेल भी आ रही है बहुत तगड़ी। तो वो वहाँ पर जा रखा गिद्धों को रिकॉर्ड करने के लिए, लेकिन उसे क्या पता जैसे वो नज़दीक जाएगा वैसे उड़ जाएँगे पूरे के पूरे। तो जो भी है, भाई जगह, ये वाली जगह ना यहाँ पर मुझे सबसे ज़्यादा डर लगता है बाइक से अकेले आने में, क्योंकि ये कोई मामूली जगह तो नहीं है। और वो गिद्ध का देखो, गिद्ध का पंख भी टूटा हुआ है एक। सबसे ज़्यादा डरावनी जगह, क्योंकि यहाँ पर ना बाइक बहुत स्लो हो जाती है, बहुत ही ज़्यादा स्लो। तो दोस्तों अभी के टाइम पर घर पे पहुँच चुके हैं और घर पे अपना रूम बिखरा पड़ा है। शाम के टाइम पर थोड़ा सा घूम ही रहे थे, घूम फिर के भाई घर पे पहुँच चुके हैं। जो भी है काफ़ी मज़ेदार रहा आज का दिन। काफ़ी जगह पर गए, जैसे पांग गए, उसके बीच में बाग की साइड में गए, फिर मंदिर में गए, मंदिर में काम धाम किया, पानी सारा, ये सब चीज़ें ना काफ़ी अच्छा रहा। लंगूर भगाने गया था और सच में मैं वहाँ पे ना गिर गया लंगूर पे पत्थर फेंकने के चक्कर में। मेरे टखने पे एक तो घुटने पे लग गई, एक टखने पे लग गई और एक मुँह पे भी लग गई थी मेरी। <laughs> पर जो भी है काफ़ी अच्छा रहा। और अभी ऐसे करते हैं कि इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। उम्मीद है कि आप सभी ने व्लॉग एंजॉय किया होगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को मेक श्योर सब्सक्राइब करना और साथ ही साथ बेल आइकॉन भी प्रेस करना, जिससे कि आपको आने वाले वीडियोस की अपडेट मिलती रहेगी। सो दोस्तों मिलते हैं कल के व्लॉग में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।